नाज विचारों कर से विशय विकारों नाज विचार कर से इतले भगवाननी मूर्ती ए वांस अने मन ए भूत नवरू पड़े भगवाननी मूर्ती मा जोड़े देवान। चालो भगवानना स्मरण करो चालो भगवानना चरित्रों विचारो यह वी रिते भगवानना चरित्र, वारता, दर्शन एक दिवस्तना याद करवा मांडे तोई पार ना आवे तो सत्संग थयो होए ने दस बार पंदर वरस थया होए तो क्या थी पार आवे हने चरित्रो एरिदे संबारवां आगाम्मा महाराज हने परमहंसनी सभा थाई हती आगाम्मा पुझा थाई हती महाराज ना लिला चरित्रो ने आरिते याद करे कहाराज तम नेareง शंका था ये विचार आवए कि थम खेता हो तो अन थोड़ू खाई ने उपवास करियें मन ने धिलू पाड़ी नाखवा तो महाराज केचे हम ये केता न थि उपवास करवानू अमे केता न थि ये तो जेना जे नियम छे ए प्रमाने रे जो परन्तु हमारो केवानो बावार थे छे मन निर्वास निक जुए आँ शरिर्थी गमेटली प्रवरुती करता हो पन जो मन शुद्ध होए तो ये नू भूड़ू थाई नहीं शरिर्थी कई न करो और मनमा अज़ बाद्धी प्रवरुत्यों बरी होए तो ये नू सारू थाई नहीं उपर तजे, अंतर भजे, एन नवसरी अर्थ जी. अने उपवास करो, तो शरीर दुरबड़ थाए, एनी साथे मन कदाच दुरबड़ थाए, पन वड़ी जयरे खावानू चालू करो, एटले मन पाचुम हतुम योगुनेवु थाई जाये छे. अटलू बजन करवा चता, आवा विचारो करवा चता, सत्सं करवा चता, मन ने अंदर जो संकल्प विकल्प रेता होए, तो ये मुटा संत ने आगळ केवा. पन जे संत पोता ने वड़े, एने ज संकल्प केवा. पन तमारा संकल्प सांबली ले, पचिकसु तमने के नहीं, तो ये अगर पुता ना विचारो केवा थी कुई फाइदो नहीं. जे हम कुतरा नू मुख कुतरो चाटे, बे कुतरा भेगा थाए ने, जी बड़ी लांबी करी, नहीरता था ही जाए पती केवा. ये हम तमे तमारा संकल्प कही दो अंचालता था हो, ये हम कोई अर्थ ना थी. सर्पने गेर परोनो साप, बेस सर्प भेगा थाए, जी बेलांबी करी, हुंकि इंजता रहे. संकल्प तो ये नहीं अगड केवा, कि तमारा संकल्प सांपलीन तमने सिखामाना पे, संकल्प तालवानो उपाय सूचवे नहीं अगड केवा. अने एवान आगड केवा, कि जे हयामा भगवान नू भजन्त दू हो है, भगवान नाज विचारो आवता हो है, जनू जीवन भगवत परायन हो है, ये ने मन आगाट केवा. नहीं तो बिजाने केशो, तो सुख कहीं फाइद हो नहीं कोई गम्मा एक पती पत्नी वचे जगडा थाए. पती दर्रोज बुदानी पत्नी वड़े, आम करेचे, तार काम मा नठेकन न थे, तार रसोई मा भलिवार न थी, तार करतना तो सिविल होस्पिटल नी रसोई हारी होये चे, आवु होये चे, दिवु होये चे, दर्रोज वड़े. आना पाड़स मा कोई बेन रहता था, एमन पती मृत्ति उपामी कहलो, साथेक वरस खेला, एक लिए रहते थे, मुझाई गेली आ बेन एमनी सला लेवा गई, क्या मा उसो करो, हाब मारो पती मने वड़्याज करेचे, पहली बेन कहेचे, हूँ है किटले सुखी छो, मने मारो मन थाय, त्यारो रांदी ने खाइलाँ छो, मारे वासान ना माजवावे तो बेदाड़ा ना बेगा माझू छो, मारे कोई चिंतानी फावे त्यारे उंगी जाओ, पावे त्यारे जागू, कोई कच-कच ने, हूँ आसिरोवद आपन छो, तुमे जल्दी जल्दी मार सारा गुरुनी सोधमा निकलाता, दांगद्राना कोई मठादिस पासे गया, सांबले लिया मनी किरती बहु सारी है, मन जीते लूँ छे, विकार वासना मात्र जीते लिदे लिजे, त्याँ पहुंची ने, नमस्कार करे, मारे तमारा शिश्य थवू छे, कारण के तमें, व वासना विकार मात्र जीती लिदां छे, मने दिक्सा आपो, तमारी साथे राखो, पहला मठादिस के छे, अच्छुकरों गंडों थयो लागे छे, तर्तज के छे, जो, जित्वा वासना जित्वा नी वात्मति बराबर छे, तारे रेवु हुए, तो हुं ताने मारोसिश्य के बनाओ, पाकि वासना वासना जित्वा नी वात्तो बदी जवा दे, क्याम तम्हे आओ वोलोच, यहुँ ना बोलू त्यारे, चालीस वरस पेला हुँ जगनात पूरिन जात्रा एगेलो, किटला वरस पेला, चालीस वरस पेला हुँ जगनात पूरिन जात्रा एगेलो, च बोगों फोगों उस फोगला कोई भाहमनी भागोले, बैनों फहाँ उपर पानी भरताँ लां में बैतने रश्तों पूछ जो कि एमारे जगन्नाक पूरी जवु इस रश्तों जो पानी भर्नायों अरी बैनों मां थू कोई एक बださい हाथ लांबा करिन रस्तो बतायो लटकू करिने के सिद्ध आहेड़े जाओ मुकुंध मुक्तान स्वामी नू पुरुवास्टरम नाम मुकुंध हतो मुकुंध चालिस वरस थेग्या ये बेन वे लटकू लांबा हाथ नू हजु मन याद आवे चे बोल तुम कहेचे के वास्ना विकार टाडवाना मुकुंध चिनायम थेयो मुक्तान स्वामी ने ताहिने आगुरु भल्याइगा दी उपर बेसी रहला आगर वद्या पछी रामान स्वामी नू मिलन थेयो मुक्तान स्वामी तियाँ ज रया कि श्री जी महाराज कहे छे कि पूता ना मनना संकल्प इवा ने केवा कि जहने मन जीतिम होए स्री जी महाराज एक वात एम कहे छे आमा सभा में बदा बेठा आशे महाराज जी कहे उन उपवास करवन में कहता न थी तो कोई हरी भक्त मां थी कोई बोले मां सो तो तो आपने एकादसी न उपवास करियें छियां बंद करियें काल थी तो आजे ज एकादसी छे जो जो पाज आज वचनावरत नी खुबी छे चमतकार छे आके अगाउ थियां बजेट बना वाद दुन थी पर भगवान ने इच्छाई एक दीव से कथावे जाए स्वामिनान भगवान केचे एकादसी न उपवास करोच पड़े आने एकादसी न तमिजे उपवास करोचो ने ये तो हजू अदूरो छे एकादसी न वरत साचू कोने केवाए दस इंद्रियो अने अग्यारमू मन एने पोत पोताना आहारमा थी काड़ेने भगवानमा जोडवाँ एनू न आम एकादसी इच्छ इटले के एकादसी न आदिव से खाली रुटली के भाकरी दालबात खीचडी बंद कराए अने आपने माने लएए कि आज तो राजगरों के मुरियों के बटाका थीकादसी करी इतले वरत पूरू ना है तो एक वरत नो तमें आउंसज करेऊच साचू वरत बद्धानो आहार बंद करो तमें खाली एक जीबनो आहार बंद करेऊ आँखनो एकादसी ना दिर सेंग कोई दाड़ो आतो उदाहर ना पोछो एकादसी ना दिर सेंग क्याई पाण जवू नहीं पिक्चर के टीवी उपर पिक्चर आवतो है तो है नहीं आज एकादसी छे आँखनों आहार बंद आजे एकादसी छे कान नो आहार बंद बुले चुके गरमा केसेट बड़ी होय गायनों नी तो एकादसी तो न चड़ावी आमें सोबे नहीं कारण के बे वस्तु जुदी छे लगन ना गित आने मरन ना मरसिया तो भगवान ना भक्त ने गेर तो उच्छा थी भगवान न की तो गवाए पहला नहीं कोई दाड़ो पन छत्ता मानिलो को एकादो सब्यकाचो पोचो होय तो एकादसी ना दिव से तो नईच एकादसी ना दिव से फरवा रखडवा भगीचा क्याई चवू नहीं एकादसी ना दिव से खोटा वांचन करवा नहीं एकादसी ना दिव से कमाम प्रवुरुती जे आपना उपर अनिवार्य होय जेम के नोकरी तो एकाम पती जाए बाकी ना समय मां सारू वांचन, सारू दर्शन, सारू स्रवान, सारू मनन तो एनू नाम केवाए एकादसी बाकी एकलाव बटाकां के राजगरा थी काम पूरू थद्दू न थी एकले स्रीजी महराज केचे दस इंद्रेन अग्यारमू मन पोत पोताना विशय मां थी काड़ी अने भगवान मां जोड़े एनू नाम साची एकादसी चे अने वड़े त्यागी भक्तो एतो जी पदार्थनो त्याग कर्यो एनू फरिथी क्यारे पन मनमा संकल्प पन्न थवादेवो अने जेने संकल्प थया करतो होए तो इप्राकृत भक्त केवाई चे आत्मानन्द स्वामिये माहराज ने प्रश्ण पुछे माहराज जीवनू स्वरूप सो स्रीजी माहराज केचे लिए थोड़ोग उत्तर करिये जीवनू स्वरूप जे संबलावे समझावे कि समझावनारो जीव छे अने समझवा माते जे बेठो होए ये पन जीव छे